हेलो एवरीवन तो आज हम लोग एक और स्टोरी करेंगे पंचतंत्र से ओके सो ये आप कह सकते हैं टेंथ स्टोरी होगी ओके एंड एक और स्टोरी उसके बाद करेंगे, उसके बाद ये हम लोग फिनिश कर देंगे। It's like short stories में इतनी स्टोरीज आपको हेल्प करेंगी कि कैसे आप एक छोटे से पैराग्राफ और या छोटी सी स्टोरी फॉर्मुलेट कर सकते हो न्यू वर्ड सीख सकते हैं स्टोरीज से और कैसे आप अपनी इंग्लिश इंप्रूव कर सकते हो ओके तो आज की स्टोरी है the elephant and the sparrow की। Elephant आप जानते ही हो, एक बड़े से हाथी को या हाथी Elephant बोला जाता है। स्पैरो छोटी छोटी चिड़िया होती हैं ब्राउन कलर की राइट जो आप हमेशा देखते रहते हो तो वो गौरैया होती हैं ओके तो स्पैरो आपको पता चल गया कौन होती हैं। तो चलिए स्टोरी स्टार्ट करते हैं। तो क्या होता है? अ स्पैरो कपल यानी कि स्पैरो कपल बोला गया है कि यानी दो स्पैरो होंगी ओके जिनमें से एक मेल हो गए और एक फीमेल होगा, क्योंकि स्पैरो कपल बोला गया है। Had a beautiful nest with eggs तो उनका एक अच्छा सा नेस्ट था नेस्ट मतलब घोंसला, जहाँ पे उनके अंडे रखे हुए थे। On a tall strong tree तो एक बहुत ही बड़ा लंबा सा और स्ट्रॉन्ग जो कि बहुत ही ताकत वाला पेड़ था आई I mean mean, उसको कोई हटा नहीं सकता वैसा वो था। ओके तो and were expecting their little ones soon तो क्या उन एग्स से क्या आएँगे? उनके छोटे बच्चे आएँगे। तो वही लिटिल वंस कौन है? उनके बच्चे। हाउएवर लेकिन an arrogant elephant okay arrogant मतलब बहुत ही अपने आप में बहुत अभिमान होना और किसी की बात ना सुनना, वैसा टाइप का Elephant था एक। सून विजिटेड the area वो उस एरिया को विजिट किया, उसने गया होगा। And shook the tree so hard और उसने बहुत तेज से पेड़ को शेक कर दिया ओके शुक मतलब ऐसे ही ट्रंक होगा, उसको पकड़ के ऐसे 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 शेक कर देना। That he manage to destroy the nest and the egg तो इसी वजह से क्या हुआ, जो नेस्ट था, उसमें जो एग थे, वो सब खराब हो गए डिस्ट्रॉय हो गए ओके तो फिर वो सब सारे के सारे उसने छेड़ दिए, क्योंकि आपको पता ही है, जब आप क्या करोगे, ट्री को बहुत तेज से आप हिलाओगे तो वो नष्ट ही हो जाएँगे राइट एंगर्ड मतलब बहुत ही गुस्से में और सैडन मतलब बहुत उदास। एंगर्ड वर्ड देखिए, ये पास्ट टेंस हो गया ओके तो फिर एंगर वर्ड बना है और सैडन्ड वर्ड सैड सैड से बना है ओके तो समझ लीजिए, देख लीजिए, पता ही चल जाता है कि कैसे कौन सा वर्ड है, कैसे लिंक होगा। By this the sparrows decided to seek revenge तो उन्होंने कहा कि मैं रिवेंज लूँगी। रिवेंज का मतलब क्या होता है? बदला लेना ओके किसी भी इंसान से बदला लेना है तो उसे हम रिवेंज बोलते हैं okay they asked their woodpecker friend to help them तो एक वुडपेकर नाम की चिड़िया होती है वुड यानी कि आप जान रहे हो, जो लकड़ी को पेकर पेकर मतलब कैसे कट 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 करके उसकी चोच होती है, जिससे वो वुड में आसानी से इजीली कट करके अपना नेस्ट बना लेती है। उसको हम कटफोड़वा भी बोलते हैं ओके तो जो वुड पेकर थी अलॉन्ग विथ his friends यानी कि उसके कुछ फ्रेंड्स हैं, कौन है? एक मक्खी फलान फ्लाई कछुआ डिवाइस्ड प्लान उन्होंने सोचा एक प्लान बनाया okay the frog asked the fly to buzz near the elephant's ear तो उसने फ्रॉग ने बोला कि फ्लाई का क्या काम था कि बस फ्लाई जानते हो आप जब आ जाती है, अजीब सा साउंड बनाती है ना बजिंग साउंड तो Elephant के कान तक आ जाना। He said when the elephant closed his eyes, woodpecker, you must pierce his eyes. तो जब Elephant अपनी आँखें बंद कर लेगा तो ये जो चिड़िया है वुडपेकर वो क्या करेगी? उसकी आँख में ऐसे करके बीक अपनी डाल देगी ओके पियर्स कर देगी जैसे। The elephant will stand up and try to find water फिर Elephant को लगेगा मेरी आँख में क्या हो गया? और फिर वो पानी की तलाश में जाएगा। I will croak far away तो फ्रॉग क्या करेगा? क्रॉक करता है। तो फ्रॉग कहाँ पे होता है? मोस्टली पॉन्ड्स में मिलता है राइट तो what will happen actually कि क्रोक मतलब ये वॉइस होती है फ्रॉक की ओके क्रॉकिंग तो वो जब क्रॉक करेगा तो Elephant को लगेगा elephant will think there is water around and reach the place तो उसको लगेगा कि पानी है वहाँ क्योंकि frogs are always there near the ponds okay we will create a big pit and the elephant will fall into it pit मतलब एक बड़ा सा गड्ढा और फिर उसी में Elephant जाके गिर जाएगा ओके तो ये पूरा प्लान था। तो जब शाम हुई, यानी कि at the sunset okay they worked as per the plan तो जो प्लान बनाया था उन लोगों ने उसी के अकॉर्डिंग काम किया। And the elephant fell into the pit and died तो Elephant उस पिट के अंदर गिर गया और वो मर गया ओके तो इसकी मॉरल ऑफ़ the story हमें क्या मिलती है? It's not the physical strength कि आप अगर दिखने में बहुत ही you know strengthful और बहुत ही uh, मतलब बहुत आपके मसल्स हो या कुछ भी हो या बहुत बड़े हो लगते हो। एंड हॉटीनेस हॉटीनेस को बोल सकते हैं घमंड या अभिमान हो आपके। That means ये नहीं चलता है। But intelligence and the team work that matters intelligence मतलब आपका दिमाग कितना अच्छा है आप कितने इंटेलिजेंट हो। और टीम वर्क मतलब सबको लेके कैसे आप एक प्लान बना के उस चीज को कर सकते हो ओके तो फ़िज़िकल स्ट्रेंथ जैसे हाथी के पास थी आपने देखी। Elephant के पास हर एक चीज़ है। वो उन लोग से सौ गुना बड़ा है, उसके पास बुद्धि भी होती है, लेकिन एक लेवल तक। लेकिन हाँ अगर टीम में पूरी बुद्धि आ जाए एक साथ, सब, बहुत सारे लोग एक साथ वर्क कर लें तो वो ज़्यादा अच्छा होता है ओके जैसे क्रिकेटर्स होते हैं, रणनीति बना लेते हैं और जीत जाते हैं मैच को वैसे। तो उससे हमें ये मॉरल वैल्यू मिलती है। तो I hope आपको न्यू वर्ड समझ में आए होंगे। Thank you for everyone who actually subscribed to my channel and जिन्होंने नहीं किया then please do subscribe to my channel like it and of course share it with your friends, family or students whosoever need it. Okay, so have a nice day or weekend and stay in tune. Thank you very much.